वमान में भागतवारा आगा ही करवा मावी शेब भारे वरसाद ने आगा ही फ्रकेश ऑड़एपूर में हवी टू वेडि हवी एट फ्लेस और वान ओर टू प्लेसे सब्सक्राइबात। अर्दे व्लशाद घृक्ष राएब दागा ऋशह झाल likes खृत का ऌ grateful for और नौर्ट में एहम्दाबाद खेडा आनन और स्वरास रिजन में सोमनात अमरेली भावनगर में हैवी रेनफॉल टाइसुलेटर पेसिस पे होने की सम्भावना है और अगर हम हम्दाबाद की बात करें city area में तो उसमें जो है कुछ जगाओं पे जो है रेन्फॉल इस पेल्स आने के चांसेज हैं अगर हम सिस्टम की बात करें तो जिसनाओ कोई सिग्निफिकेंट सिस्टम नहीं है गुजरात के ऊपर बट एक सियर जोन है जो एटीं डिगी नॉट में फाइट फाइट किलोमेटर पे परसेश करता है इसके वे से रिंफॉर्ण है अगर हम एहमदाबाद के पास्टम के लिए भी गुजरात रिज्जम के कोस में जो है कोसल वारिंग दी गई है जिसमें से तेज हवाय चलेंगी जो कि 45 एटी टू 45 किलोमेटर पर आवर की स्पीड से गस्टिंटू 65 किलोमेटर पर आवर रहने की समावना है अगले पास्टम क के लिए कोसल वारिंग दी एमदाबाद में लाइट रेंग की पॉसिबिल्टी है कुछ जोगों के और साउथ अगर हम एहमदाबाद की बात करें तो साउथ पार्ट ओफ एमदाबाद में एजडिस्टिक जो है एक जगह में जो है हेवी रेंफोल स्पेल भी हो सकता है बट अगले 24 गंटे उसके बाद से जो है ड्राजिस्टिक रेड़क्शन होगा रिनफॉल के लिए अज जो है छोटा उदयपूर को नोट कर लीजेगा वहाँ पे हैवी एक्स्ट्रीमली भी होनी का चांस है छोटा उदयपूर ठीक है और हैवी टुए रहेगा कुछ जगों पे फ्यू प्लेसिस पे और हैवी टु वेरी हैवी में हमने दिया है भरूज वडोद्रा पंचमहल दाहोद वलसाड दमन दादरा नजर अज के लिए आज के लिए और हैवी रेंफॉल के लिए सोमनाथ सवराष्ट में सोमनाथ अमरेली भावनगार यह तीन है है और हमदाबाद खेड़ा अनन्द में भी है इसलेट दिया गया है इस्टिल के साउट पार्ट में में जिए है वे इस्टिल में पर सूमनाथ अमरेली भावनगार पार सूरत और सूरत तापी नौसारी डांग यह भी जो है है वी में रहेंगे कल जो है साउथ बुजरात में काफी पारी सोगती है हाँ सूरत नौसारी वलसाट में एक्स्रीमिली रेंट फॉल होगती है तो हमान विभागतवारा भारे थी अतिभारे वर्साद ने आगाही करवा माविचे चोटा उद्पूर मा अतियंत भारे वर्साद ने आगाही करवा माविचे सूरत तापी अने नवसारी माँ पन भारे वर्साद नी आगाही करवा मावीशे परन्तु छोटा ओदेपूर नी जो बात करवा मावे छोटा ओदेपूर माँ अत्यंत भारे वर्साद नी संभावना उव्यक्त करवा मावीशे